नमस्कार दोस्तों, NEWS LIFE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ खुशबू सिंह। क्या आप सोच सकते हैं कि मोमोज खाने से किसी की जान जा सकती है? कुछ ऐसा ही दिल्ली में हुआ है। दिल्ली के एक रेस्टोरेंट में जब एक 50 वर्षीय व्यक्ति ने मोमोज ऑर्डर किए और उसके बाद उसकी मौत हो गई। ये बेहद चौंका देने वाला किस्सा दरअसल एम्स के पास दिल्ली के किसी रेस्टोरेंट में हुआ, जहाँ पे 50 वर्षीय व्यक्ति जिसने मोमोज खाए और वो तुरंत ही अपनी चेयर से गिर गया और वहीं पर मौके पर उसकी मौत हो गई। कैसे पता चला दरअसल कि मोमोज खाने से उसकी मौत हुई है? जब उसको लेके जाया गया एम्स हॉस्पिटल और वहाँ पर पोस्टमार्टम किया गया तो डॉक्टर्स ने बताया कि मोमोज का एक टुकड़ा उनकी विंड पाइप में चिपका हुआ था, जिसके कारण सांस लेने में परेशानी हुई, दम घुटा और उनकी मौत हो गई। विशेषज्ञों से पूछे जाने के बाद के क्या मोमोज खाने से वाकई मौत हो सकती है या फिर ऐसा क्यों हुआ, इसके पीछे का कारण क्या है, तो जितने भी सारे एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना है कि जब आप मोमोज खाते हैं या कोई भी गर्म चीज खाते हैं तो कभी-कभी ऐसा होता है कि हम उसको मुँह में ही ठंडा करने की कोशिश करते हैं, तो उस दौरान हमारा विंड पाइप खुला होता है। वो विंड पाइप खुला होने की वजह से आपका जो आप, आप जो खा रहे हैं या कोई चिकनी चीज है जैसे मैदा है या कुछ भी चिकनी चीज है, वो आपके विंड पाइप में जाके चिपक सकती है और इसी के कारण उस व्यक्ति की मौत हो गई। अब क्या सिर्फ मोमोज खाने से ये सारे खतरे हैं या फिर अन्य चीजों से भी? तो डॉक्टर्स का कहना है, एक्सपर्ट्स का कहना है कि सिर्फ मोमोज से नहीं, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनको खाने से ये आ, सारी जो चीजें हैं वो हो सकती हैं। तो पहले आप कोशिश करिए कि आप जब भी कुछ खा रहे हैं तो ये सारे प्रिकॉशंस लें कि आप मुँह में ठंडा करने की कोशिश ना करें, क्योंकि उस दौरान आपका जो विंड पाइप है वो दरअसल खुला रहता है। अब इसको अगर कोई कभी ऐसा हो जाए आपके सामने तो आप उसको ठीक करने के लिए क्या करेंगे? तो डॉक्टर्स का कहना है कि अपने दोनों हाथों से इंसान की चेस्ट पर आप प्रेशर दें, बैक को रब करें धीरे से, तो शायद हो सकता है कि मौत के खतरे को इस चीज से टाला जा सके। ये एक्सपर्ट्स का कहना है। लेकिन ये जो सारी चीजें हैं, ये जो प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं, ये आपको लेने होंगे तुरंत, यानी कि कुछ मिनटों के अंदर ही, वरना इंसान की मौत हो सकती है। क्योंकि विंड पाइप में कुछ भी, जब हम पानी भी पीते हैं या कुछ अटक जाता है तो आपने देखा होगा किस तरीके से हम मचलाने लगते हैं। तो आप सोचिए दरअसल कि अगर विंड पाइप में जाके कोई चीज चिपक जाएगी, यानी कि मैदा जैसी चीज अगर चिपक जाएगी, तो जाहिर सी बात है कि सांस ब्लॉक होगी और इंसान उसी समय अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठेगा। ऐसा ही कुछ हुआ है एम्स के पास एक रेस्टोरेंट में, जहाँ पे एक 50 वर्षीय व्यक्ति मोमोज खा रहा था और मोमोज खाने के बाद ही उसकी मौत हो गई। ऑटोप्सी के दौरान, पोस्टमार्टम के दौरान डॉक्टर्स ने बोला कि जब पोस्टमार्टम किया गया तो कुछ चिपका हुआ मिला। उसके बाद जब अच्छे से उसकी देखरेख हुई, पूछा गया क्या खाया है क्या नहीं खाया है, तो ये पता चला कि वो मोमोज का टुकड़ा चिपका रह गया था। हालाँकि पहले ये भी माना जा रहा था कि वो इंसान ने ड्रिंक भी कर रखी है, पी आ, मतलब वो ड्रंक भी है, तो हो सकता है ये भी कारण हो सकता है। लेकिन डॉक्टर्स ने कहा कि मोमोज का टुकड़ा विंड पाइप में चिपकने की वजह से ही उस व्यक्ति की मौत हुई है। तो प्रिकॉशनरी मेजर्स भी लेना जरूरी है, अपनी सेहत का ख्याल रखना भी जरूरी है। और दिल्ली में मोमोज का क्रेज किस तरीके से लोगों के अंदर है ये हम सब जानते हैं। तो जब आप मोमोज खाएं तो इन सारी चीजों का जरूर ध्यान रखें कि कोशिश करें कि मोमोज को ठंडा करके ही खाएं ताकि विंड पाइप में जाने का खतरा ना हो। अगर आपके सामने किसी व्यक्ति को ऐसा हो जाए तो तुरंत उसके चेस्ट पर प्रेशर दें, उसकी बैक को रब करें ताकि मौत के खतरे को टाला जा सके। और तमाम ऐसी बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए NEWS LIFE के साथ। नमस्कार।